हमारे सामने आज़ाद भारत के सपनों को पूरा करने के लक्ष है हमारे सामने आज़ादी के सोवे साल से पहले 2047 के पहले नए भारत के निर्मान का लक्ष है और नेता जी को देश पर जो विश्वास था जो भाव नेता जी के दिल में उभरते थे और उनके भावों के कारण में कह सकता हूँ कि दुनिया की कोई ताकत नहीं है जो भारत को इस लक्ष तक पहुँचने से रोक सके हमारी सभलताएं हमारी संकल्प सक्ति का सबूत है लेकिन ये यात्रा अभी लंबी है हमें अभी कई शिखर और पारकन नहीं है इसके लिए जरूरी है हमें देश के इतिहास का हजारों सानों की यात्रा में इसे आखार देने वाले तब त्यान और बलिदानों का बोध रहें भाई और भेनों आजहादी के अमरत महोत्सव का संकल्प है कि भारत अपनी पहचान और प्रेणाओं को पुनर जिवित करेगा ये दुर्भाग्य रहा कि आजहादी के बाद देश की संस्कृती और संस्कारों के साथ ही अनेक महान व्यक्तित्वों के योगदान को मिटाने का काम किया गया स्वाधीनता संग्राम में लाखो लाख देश वाच्छों की तपस्या सामिल थे लेकिन उनके इतिहास को भी सिमित करने की कोशिश हुई